सब गाइस मेरा नाम है इशान and welcome back to the channel इशान टेक वोल्ड and welcome back to the another episode of our new video that is technical in vlogging style तो दोस्तों अगर आपको नहीं मालू में कि technical in vlogging style रचानल से क्या स्टार्ट होगी आईगे तो गाइस यह मेरे खाल से तीसरा वीडियो है मतलब इस category में यह हमारे चैनल के उपर जो है नहीं नहीं category स्टार्ट होगी यह technical in vlogging style तो इसके बारे में जोना दोस्तों आप देख सकते हूं नीचे मैंने एक link जो है ना वो पिन किया है comments में उसके क्लिक करने के बाद में आप देख सकते हैं क्या है यह चीज़ तो गाइस वीडियो में मैं आपसे बात करने माला हूं एक बहुती खतरनाक बीमारी के बारे में आज कल इंडिया में सबसे जञदा है वो बीमारी जो की है TikTok की बीमारी तो अगर आप कोई बीमारी है अगर आप TikTok की बीमारी से जूझ रहे है तो जल से जल चो है ना दोस्तों आप इस बीमारी को छोड़ दिजे क्योंकि आगे चलके जो है आपको इससे बहुती ज़्याद तो चले दोस्तों फिर स्टार्ट करता हूं वीडियो को आगे भडाता हूं so without further ado let's get started तो guys वीडियो को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा अगर मैं TikTok के बारे में आपको पता देता हूं तो January 2020 टक TikTok के टोटल 104.7 million downloads है worldwide 104.7 million downloads और यह जो हैना दोस्तों increase हुआ है मतलब उससे एक साल पहले के करीब या एक साल के रेशो में जो हैना यह 41% तक increase हुआ है जिसमें से out of that 41% 34.2% सिर्फ इंडिया का contribution है मतलब यह हुआ कि इंडिया में जो हैना दोस्तों इस application को 34.2% के रेशो से download किया गया है just in a span of one year तो आप अंदाज अलगा सकते हो कि इंडिया में जो हैना दोस्तों इसकी बीमारी बहुत जबदर्स थे और कोरोना वारेस से ज़्यादा खतरना के दोस्तों टिक टॉक यह मैं आपको बता देता हूँ स्टीव हफ्मन ने टिक टॉक के बारे में ये का है कि ये एक पेरसेटीक है पेरसेटीक टिक टॉक ऐक पेरसेटीक है स्टीव हफ्मन कौन है जो रेडिट के चल replied वो है C Huffman और एक इनका कुछ तो प्रोग्राम चल रहा था उसमें जो ना तो किसी ने स्टीव हपन से कहा कि आपको जो है ना टिक टॉक से कुछ इंस्पिरेशन लेनी चीए क्योंकि टाइम बाइटाइम जो है इतना राइस हो रहा है टिक टॉक उसे जो ना आपको कुछ इं अप्लिकेशन है ऐसी अप्लिकेशन को मैं अपने मोबाइल में इंस्टॉल नहीं करूंगा और इसके बाद में आगे उसी प्रोग्राम में किसी ने उनसे पूछा टिक टॉक के और बारे में तो उन्होंने क्लियरली ये स्टेट्मेंट कहा है कि I have not installed that spyware application in my phone तो इससे दोस तो एक चीज साबित हो जाती है कि यार टिक टॉक जो है वह बहुत खतरनाक है ऐसे तो बहुत सारी अप्लिकेशन है जो आपको spy करती है लेकिन टिक टॉक जो है ये इतनी जादा खतरनाक इसलिए है क्योंकि इसमें इंसान हच से जादा घुसा हुआ है और आपको तो मैंने जाती है लेकिन आगे चल जाए उसे बहुत जादा नुकसान हो जाता है टिक टॉक के ओपर जो है ना वह एक लिंक वायरल हो रहा था है क्योंकि आपको पर उसके पास में उसका एक्सेस चला जाता था और उसके बाद में आपकी प्रोफाइल के साथ में कुछ भी कर सकते थ ने कहा था कि हमें हमने जो एना बहुत ही जादा एक्स्ट्रा प्रिकॉशन्स लिए हैं अपने यूजर्स के डेटा को प्रोटेक करने के लिए और यह जादतर हाल करने बोलती है लेकिन मैं आपको चीज बता देता हूं कि जब स्टीव हफ्मन ने यह कहा था कि वह एक तो वहां पर बाइट डांस की तरफ से कोई भी जो एना कमेंट इसके खिलाफ नहीं आया मतलब अभी तक कोई भी रिप्लाइ इसके खिलाफ नहीं आया है किसी ने भी स्टीव हफ्मन को जवाब नहीं दिया है तो आप बोलेंगे कि यार ज़रूर ठोड़ी कोई जवाब द टिक टॉक ओनर कमपनी बाइट डांस ने सोचा कि भाई नहीं बोलना ही अच्छा है चूप रहना ही अच्छा है और इसके बाद में आप देख सकते हो कि टिक टॉक में क्या क्या पागल पंती वाइरल होती है अभी रिसेंटली स्कॉल क्रशर जैसा कोई एक गेम टिक टॉक में वाइरल हुआ था जिससे काफी जादा नक्सवान हुआ था लोगों को बहुत चोड़ पहुची और सबसे जाद जाद पहुची तो यूट है जो टीनेजर्स है वो इसको सबसे जादा यूस कर रहे तो यह भाई जो एना बहुत ही खतरनाक बिमारी है यह ऐसी बिमारी ह जो कोरोना वाइरस से भी जादा खतरनाक है तो मेरा यह वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ यही था कि आप इस बीमारी से जो है ना वो बच के रहे तो गाईस मेरा यही तक था अगर आपको पसंद आया यह वीडियो तो आप भी कभी शेयर कर देजिए ऐसी इंफुमेशन है अगर आपको लगती है यूस्फिल इंफमेशन है तो सब के पास में जोना इंफमेशन जानी चाहिए और हमारे चैनल से आप टेच में रहिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करके रहिए साथी में आपको जैना वह बेल का एकन को भी प्रेस कर देना है नोटिफिकेशन सब्सक्राइब कर देने ताकि जो भी आगे अपडेट्स हमारे चैनल में पढ़ते रहेंगी उसके नोटिफिकेशन आपको जोना वह कंटीनिस बैसे पर मिलते रहेंगे तो आपका सपोर्ट जोना बहुत ज़्यादा जरूरी है ताकि हमें और ज़्यादा मोटिवेट रख है तो चले दूस्तों फिर मिलता हो इंशाला आपसे अपने आगले वीडियो में जय हिंद्ट